आज मैं आपको सूरदास के पद का पहला पद पढ़ा रही हूँ, जिसमें गोपियाँ उद्धव पर व्यंग करती हैं। इस पद में व्यंगात्मक शैली का प्रयोग किया गया है। वह उद्धव से कहती हैं, हे उद्धव, तुम तो बड़े ही भाग्यशाली हो। तुम बड़े ही भाग्यशाली हो। बड़ भागी माने भाग्यशाली हो। अपरस माने लिप्त रहते हुए। स्नेह तगाते ना ही मन अनुरागी। तुम हमेशा कृष्ण के साथ रहते हो, फिर भी तुम्हारा मन उनके प्रेम में लिप्त नहीं हुआ है। किस प्रकार? जिस प्रकार कि कमल का पत्ता हर समय पानी के अंदर रहता है, लेकिन उस पर जल का कोई भी असर नहीं होता। जिस प्रकार तेल की गागर में अगर जरा सा पानी डाल दें तो तेल अलग रहता है और बूंद अलग हो जाती है। तेल और पानी अलग अलग ही दिखाई देते हैं। इसी प्रकार तुम कृष्ण के साथ रहते हुए भी जरा भी प्रेम से युक्त नहीं हुए। अरे उद्धव जी, तुम प्रेम क्या जानो? तुम तो प्रेम से सदा दूर ही रहे हो। तुमने प्रेम रूपी नदी में अपने पैर को बोरा ही नहीं, मीन्स उससे तुमने प्रेम को जाना ही नहीं। सूरदास कहते हैं कि हम तो सीधी सादी हैं, भोली भाली हैं, हम उसी प्रकार हैं जिस प्रकार गुड़ में चिपकी हुई चींटी, जिस प्रकार गुड़ में चिपकी हुई चींटी को अलग, गुड़ से अलग किया जाए तो वो अपने प्राण त्याग देती है, किंतु गुड़ से अलग नहीं होती। उसी प्रकार अगर हम को तुम कृष्ण से अलग करोगे तो हम अपने प्राणों को त्याग देंगे। हम उनसे अलग होकर के किसी भी प्रकार जीवित नहीं रह पाएँगे। हे उद्धव, तुम तो बहुत ही भाग्यशाली हो। तुम उनके साथ रहते हुए भी उनके प्रेम में लिप्त नहीं हुए। किस प्रकार, जिस प्रकार जल के भीतर कमल का पत्ता रहता है, फिर भी उसके देह पर जल का कोई असर नहीं होता। जिस प्रकार जो जल माह देल तेल की गागर, अगर तेल से भरी हुई कोई गागर है, उसमें जल की बूंदें डाल दी जाएँ तो तेल अलग रहता है और जल अलग रहता है। प्रीत नदी में पाँव न बोरियो, तुमने तो प्रेम की नदी में पैर बोरा ही नहीं है, डाला ही नहीं है। तुम क्या जानो कि प्रेम क्या होता है? तुम तो प्रेम से सदा ही दूर रहे हो। तुम किसी के सौंदर्य पर मुग्ध ही नहीं हुए। तुम किसी के सौंदर्य पर मुग्ध ही नहीं हुए। हे उद्धव जी, हम तो बहुत ही भोली भाली हैं, हम तो गुड़ में चिपकी हुई चींटी के समान है। यदि हमें गुड़ से अलग किया जाएगा तो हम जिस प्रकार गुड़ से अलग करने पर चींटी अपने प्राणों को त्याग देती है, उसी प्रकार कृष्ण से अलग होने पर हम अपने प्राणों को त्याग देंगे। इसी पद के आधार पर बच्चों में आपको कल प्रश्न दूँगी जो आपको अपनी उत्तर पुस्तिका में करने हैं।